So good morning friends, welcome to PD classes, दोस्तों आज हो मारा session है, बेस्ट है, handyman, handywoman interview based और ये जो post है दोस्तों, इसमें male और female दोनों apply कर सकते हैं और बताना चाहूँगा, even 10th class person apply कर सकते हैं इस job में और आप easily airport पर job पा सकते हैं चलिए, सबसे पहले में मिलाना चाहूँगा मुनिका से यहाँ पर, मुनिका आज जो हम सेशन लेने वाले हैं, वो handy for women and if there is a man then it is handyman based interview है और उमीद करता हूँ इस interview के अंदर हमें बहुत कुस सीखने को मिलेगा और जितने भी में technical round के questions भी पूछूँगा तो उमीद है वो questions भी हमारे students के बहुत काम आएगा और बताना चाहूँगा हमारे दोनों channels, PD classes और interview guide पर आप abundant of videos regarding spoken English, personality development, body language related videos देख रहे हैं और airline related videos आपको दोनों channels पर मिल रहे हैं PD classes पर और interview guide पर भी चले मोनिका मैं आपको सबसे पहले वेलकम करता हूँ Thank you sir चले मोनिका सबसे पहले आप मुझे यह बताईए कि handy women का work profile क्या होता है Sir, handyman जो नाम से पता चल रहा है helper Yes Sir, यह responsible होते हैं for electrical mechanical और जो plumbing होते हैं उसके लिए responsible होते हैं उसकी रिपेरिंग के रिपेरिंग के लिए और यह जो रिपेरिंग के साथ था जो पेंट करना होते हैं walls को, doors को, windows, ceilings को color करना होता है वो भी इनकी responsibility होती है Sir, जो एर कंडिशनर होते हैं और heating system होते हैं उनको रिपेर करने का भी काम करते हैं Sir, यह इनकी responsibility होती है कि जो mechanical equipment है वो अच्छे से वर्क रहें, lights फगिरा में कोई problem ना है और Sir, जो fixture, displacement है वो भी वर्क करते हैं, tiles का भी वर्क करते हैं इसलिए इने skilled journalist भी का जाता है, Sir, यह पेचिंग और पेंटी का वर्क भी करते हैं As a office girl, as a office boy, और जो trolley man होते हैं, loader हैं, उनका वर्क भी यह करते हैं और Sir, यह जो mechanic होते हैं, plumber होते हैं, carpenter होते हैं, जो aircraft technicians होते हैं, उनके साथ भी वर्क कर सकते हैं Wonderful, आपने बहुत अच्छा वर्क प्रोफाइल बदायर रेली, handyman, women का चलिए, अब मैं आप से जाना चाहिए, क्या-क्या, skills जरूरी होती है, अगर आपको handyman बनना है, Sir, बहुत सी common skills होने चाहिए, जैसे Wonderful, बहुत अच्छा बताया आपने, अच्छे, मुझे यह बताये कि एक handyman अपनी जो skills है, वो कैसे डवलब कर सकते हैं, Sir, vocational training के दवारा, self-study के दवारा, और जो work experience है, उसके दवारा कर सकते हैं, Okay, and very important is, apprenticing के दवारा की, वो अपनी skills को डवलब कर सकते हैं, अच्छे, जो handyman word है, वाक difference है, तो इसका meaning क्या होता है, except क्या में है, Sir, इसका मतलब होता है, वह है person, जो अलग-लग repairs में skilled हो, Sir, इन्हें helper, handy person, और old job man, और जो jack of all trades भी का जाता है, Sir, इनका work होता है, electrical maintenance करना, Okay, लगी आप इस जॉब के लिए आरहे हैं, तो मेरा कोशिन है कि आप experience है क्या पटिकुलर, यस, Sir, मैं जो एक साल का office maintenance का जो experience है, Okay, एक साल का? Yes, Sir, मैं जो भी फैंस और एर कंडिशनर उनको रिपेर करने का काम किये, Sir, जो electrical और जो plumbing work है, मुझे उसका काफी experience है, और, Sir, जो मेरे, इसके साथ मैं बताना चाहूँगी, Sir, I am creative girl, I love challenges. Monika, आपने जो इतना knowledge gain कि आप बता रहे हैं कि आप जो electrical work है, plumbing work है, कैसे आप कैसे सीखे कैसे? Sir, मैंने ITI में अपना डिप्लोमा किये, और मैं गर पे भी कई बार electrical equipment को अच्छे से चैक करती रहते हैं, उनको सही करती रहती हो, और मुझे इस फिल्म में काफी interest है. माली जी कोई AC में प्राबलम आ रही है, और आप से समझ नहीं है, आपको नहीं समया रहा है, कैसे इसको स्वाल करना है, प्राबलम को, शायद थोड़ी, मैं कह लीजी, सीवीर प्राबलम है, तो आप क्या करेंगे? सर, मैं बताना चाहूंगी, ऐसा मेरे साथ अपनी लास्ट जो में एक दो बार हुआ है, पर मेरे जो सीनियर्स हैं, और मेरे फ्रेंड्स हैं, वो अपनी स्रड़ी इंजीनिरिंग में करने आगे चलेगे, उन्हें इंजीनिरिंग का काफी experience है, तो मैं उनसे काफी help लेती रह और मैं अपनी प्रावल्म को एजीली सॉल्व कर लेती हूं, और मैं अपनी प्रावल्म को एजीली सॉल्व कर लेती हूं, और मेरे लिए कोई भी काम छोटा ये बड़ा नहीं है, मुझे लगता है कि आज के दोर में हाईयर education से ज्यादा इंपॉर्टे वर्क प्रफाइल है जो वर्क प्रफाइल है ये मुस्ली मेल्स के लिए ज्यादा सही है, इंस्ट ऑफ फिमिल्स, नो सर मुझे ऐसा नहीं लगता है, आज के दोर में जो मैन और वुमेन हो हर फील्ड में हर और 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 इक्विली वर्क कर रहे हैं, जैसे कि पाइलेट हो चाई डॉक्टर हो हर फील्ड में लड़की और लड़के दोनों एजीली वर्क करते हैं, अच्छा है बट बहुत बार वर्क ऐसे होते हैं, जैसा लॉडर वर्क और कई बार हैवी चीजें आपको उठानी पड़ सती है, तो ये कुछ प्राबलोम है, जिसमें आपको टेक्निशियन जो आपने आपको लापकर करना है तो थोड़ा सा वर्क लोब है तो तो थोड़ा सा सा वर्क लोड रहता है, और वासस जो आपने बताया, और आभ इस भायब फिस गरल के जोग हर भाजा पर अगी तो मुझत अभ। तो इसा प्रफाइल आप कर लेंगे? यह सर मैं डेफिनेटली कर लोंगी वर्क इस वर्षी फोर मी और जैसे मैंने पहले भी मैंशन किया कि कोई भी वर्क मेरे लिए छोटा यह बड़ा नहीं है आपकी स्ट्रेंग्स पता सकते हैं? यह सर्थ मैं समय आए पता सकते हैं जोवल फिलन्थ्रॉपिस्ट करता है विखनेन अगल्ट्रोंटीट्व इखने से में वर्क में इसेफियर दिश्तितिर दिवर दिश्रॉडपटिट्वार सफ पते हैं और गौडफादर ओफ इंग्लिश ग्रामर पट रहीं तो आप इन बुक्स के थोऔर आप बेनिफिट ले रहे हैं यह सर्थ आपकी होबीस बताजी सर माइ होबीस आर आप एंट्रेवलिंग, मेकिं नीव फ्रेंड्स और रीडिग मोटिवेशनल स्टोइज और सर जो मुझे इलेक्ट्रिकल इक्विमेंट से उनको सही करना अच्छा लगता है और माली जे इस इंट्रू के लिए आप आई हैं यह पटिकुलर की इंट्रू जो है इसमें बहुत से गडिट्स हैं तो हम आपको क्यों स्लेक्ट करें सर मैं अपने आपको उन लोग के साथ तो कंपेर नहीं करूंगी कुछ मुझसे जादा भी डिजर्व करतें कुछ मुझसे कम भी डिजर्व करतें बट मैं अपने बारे में बताना चाहूंगी सर मैं हर वर को ओनस्तली करती हूं और मैं पने वर्क को लेक काफी पंचु अलो आप टीम में पसंद करते हैं या अलोग? सर इफ नेसरी, I can work alone, but my preference is team because I am team spirit girl Wonderful, what does your name mean? सर मैं नेम इस good advisor और मुझे लोगों को advise करना और motivate करना बहुत पसंद है And what are your salary expectations? Sir, work is worship for me, money doesn't matter for me, money not essential thing, growth opportunities are more important अपने बताया है कि आपको यहाँ पर एर क्राफ्ट इंजिनियर्स इस तरीके के लोगों साथ काम करना पड़ सकता है इवन आपको मेकैनिक और प्लंबर के साथ इवर्क करना पड़ सकता है तो जब आप लोगों साथ काम करेंगे, तो आपको किस तरह के लोगों साथ काम करना पसंद है Sir, मैं हर तरह के लोगों के साथ वर्क करना पसंद करोंगी जो अपने वर्कों लेकर काफी ओनेस्ट है, पंचुल अपने टाइम को लेकर इस तरह के लोगों के साथ वर्क करना पसंद करूंगे सर् और किस तरह के लोगों साथ आप कम करना नहीं पसंद करते हैं? सर्जो लोग लेजी हैं अपने वर्कों काफी लाइटल देते हैं फर्स्ट परड़िटी नहीं देते हैं उन लोगों के साथ वर्क करना पसंद देते हैं तुमालीजी अपके कुछ टेक्निशन है वो लेजी ए लिथार्जी कह तो आप उनके साथ काम ने करेंगे सर्ज जैसे म देने का जो लास्ट कमरा वीडियो देखते हैं लास्में टिप जरूर देते हैं आज कर बहुत इंडरस्टिन है दोस्तों धियां से सुनिए ना देखे जब आप इंटर्वी देने जा रहे हैं आप अच्छे से जानते दोस्तों इस पर्टिकुलर जॉब के लिए हैंडी मे तक जैसा आपको बताया मोनिका ने कि इसको एक तरीके से वर्ट साय किसलीए बनाए गया इस पर्टिकुलर पार्ट को इसली दिया गया ताकि जहाँ पर भी जुरोत हो आपको लगाया जा सके आपका बैनिफिट लिया जा सके तो इस बात का ध्यान रखेंगे कि आप वर्स अगर आपको experience है, तो आपना experience बताइए, अगर आपकी education match करती है, इस particular profession के साथ, तो आप बिल्कुल अपनी education को भी add-on कीजिए, और last में punchline जिरूर दीजिए, sir I really need one chance to show my strengths, definitely आप बहुत अच्छा impression डाल सकते हैं, अपने interviewer के आगे, उमीद करता हूं कि हमारे airline related video आप दोनों channels पर देख रहे हैं, thank you so much Monika, proud of you for this particular interview, आपने बहुत अच्छा एंट हुए, keep it up, blessings, thank you sir, thank you